नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारोली का बड़ा बयान, रीट परीक्षा होगी स्थगित। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान पत्रिका की आज की खबर है 8 मई 2021। कोरोना की वजह से परीक्षा कराना आसान नहीं, 20 जून को घोषित कर रखी है परीक्षा तिथि। बोर्ड की परीक्षाओं के बाद अब अध्यापक पात्रता परीक्षा पर भी संकट। अजमेर कोरोना की वजह से बिगड़े हालात को देखते हुए अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट का आयोजन संभव नहीं लग रहा है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड प्रशासन भी रीट आयोजन को लेकर पूरी उम्मीद नहीं है। रीट 20 जून को होनी है, लेकिन लॉकडाउन के चलते शिक्षा बोर्ड कार्यालय बंद होने के कारण सभी तैयारियां ठप पड़ी है। उधर बोर्ड प्रशासन भी फिलहाल हालात सामान्य नहीं होने से इनके आयोजन को लेकर स्वयं के स्तर पर भी आश्वस्त नहीं है। तो दोस्तों देख रहे हैं कि बोर्ड अध्यक्ष का बड़ा बयान है कि फिलहाल तो सरकार का पूरा ध्यान लोगों की जिंदगी बचाने में लगा हुआ है। पहले हालात सामान्य हो जाए, उसके बाद रीट सहित अन्य परीक्षाओं के बारे में सोचा जाएगा। अभ्यर्थी और विद्यार्थियों की जान जोखिम में नहीं डाली जा सकती। वैसे भी रीट को लेकर अंतिम निर्णय राज्य सरकार करेगी। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि बोर्ड परीक्षा स्थगित हो चुकी है, सभी परीक्षा स्थगित हो चुकी है। एक दो दिन में राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा जो रीट है उसका भी स्थगित होने का नोटिस जारी हो जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही रीट के विषय में कोई नई अपडेट आएगी तो वीडियो के माध्यम से सबसे पहले सूचित किया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।